हेलो दोस्तों, मैं आपका दीपक सर और आप सभी को अपने YouTube channel geniusclub में स्वागत करता हूं। जैसा कि हम अपने पिछले video में boat and stream के सवालों को देखा था और हमने कहा भी था कि हम पार्ट वाइज इस चैप्टर को करते हुए जाएंगे, तो मुझे उम्मीद है आप लोगों ने पहले पार्ट को जितना प्यार दिया है और जितनी चीज़ों को सीखा है, अगले इस पार्ट में भी हम क्या करेंगे, सीखते हुए जाएंगे। तो बिना समय गवाए बढ़ सकते हैं और अब आप अपनी टाइटेनिक यानी अपनी जहाज़ को डूबने नहीं दोगे, मैं ये उम्मीद कर सकता हूँ। तो आज कुछ बेहतरीन क्वेश्चन जो कि हम किससे बनाएंगे, ग्राफ से होते हुए क्वेश्चनों को बनाएंगे और देखेंगे कि किस तरीके से हमारा यही नाव और धारा के कॉन्सेप्ट में किस तरीके से हम ग्राफ से क्वेश्चनों को कर सकते हैं। तो क्या आप तैयार हैं? जैसा कि पहला क्वेश्चन आप अपने बोर्ड पर देख रहे हैं, क्या दिया गया है, क्वेश्चंस को पढ़ते हैं और देखते हैं। आइए, क्या कहा गया है, PQR एक नदी पर तीन शहर है। चलिए भैया, एक नदी पे तीन शहर है जो कि समान रूप से बहती है, ठीक है, नदी बहती है, Q P और R से समान दूरी पर। तो सबसे पहले हम अपना ये बना लेते हैं कि हमसे क्या कहा गया, ये P है, हमसे क्या कहा गया, ये P है। चलो भैया बना लेते हैं, या फिर थोड़ा सा नीचे बनाते हैं। हमसे कहा गया ये P है, ये पहला शहर, ये Q है, ये दूसरा शहर, और ये R है, ये तीसरा शहर, ठीक, PQR हो चुका है, ठीक है, समान दूरी पर खड़ी है, कोई दिक्कत नहीं, समान दूरी पर है, ठीक है। Q P और R से समान दूरी पर, ठीक है। रवि को, ठीक है, रवि को P से Q, रवि को P से Q जाने तथा वापस आने, रवि को P से Q जाने तथा वापस आने में कुल 10 घंटे का समय लगता है। चलिए भैया ठीक है, कुल 10 घंटे का समय लगता है। और वह P से R, चलो भैया बना लो, और वह P से R 4 घंटे में चला जाता है। तो वो P से R कितने घंटे में चला जाता है, 4 घंटे में चला जाता है। तो अब आइए थोड़ा सा समझ लें और थोड़ा सा जान लें। आओ, पेन का कलर चेंज कर दिया, तो आइए अब समझा जाए। तो हमको पता है बच्चे कि यहाँ से यहाँ जाने में टोटल 4 घंटे लगते हैं और Q इनके बीच की दूरी है। तो क्या मैं कह सकता हूँ कि यहाँ से यहाँ ये 2 घंटे में जाता होगा और यहाँ से यहाँ भी 2 घंटे में। क्यों 2 घंटे हुआ, किस लिए हुआ? तो हम कहेंगे सर क्योंकि Q क्या था, मध्य बिंदु था, यानी मिड पॉइंट था, यानी बराबर दूरी पे था। तो यहाँ से यहाँ कुल जाने में 4 घंटे, तो आधा जाने में कितना लगेगा, 2 घंटे, फिर आधा जाने में कितना लगेगा, 2 घंटे, कहीं कोई दिक्कत नहीं। और हमको पता है कि P से Q और Q से P जाने में हमको कितने का समय लग रहा था, यहाँ पे बना लेते हैं, ठीक है, P से Q और P से Q, और यहाँ पर एक काम करते हैं, इसको हटा देते हैं, ठीक है। चलो ये वाला एरो इधर दे देते हैं जिससे हम लोगों ने नीचे बनाया है, इसको इधर दे देते हैं जिससे आप कंफ्यूज ना हो, और इस एरो को इधर दे देते हैं। चलो ठीक है, ठीक है, अब सही है, ठीक। तो यहाँ से अगर हम देखें तो P से Q जाने में 2 घंटे लग रहे थे, P से Q जाने में और Q से P आने में हमको कितने घंटे लग रहे थे, 10 घंटे, जिसमें से 2 घंटे यहाँ लगे हैं। तो आप ये बताइए यहाँ से यहाँ आने में कितने घंटे लगेंगे, तो हम कहेंगे सर जी 8 घंटे। तो यहाँ से यहाँ आने में हमें कितने समय लगेगा, तो हम कहेंगे सर जी 8 घंटे। तो भैया हमसे क्या पूछा गया है, तो यहाँ से हमारा निकल चुका है क्या समय, तो कितना समय निकल चुका है, कौन सी कौन सी स्पीड की। तो अगर हम यहाँ से कहें तो ये हमारी डाउन स्ट्रीम स्पीड हो गई और ये हमारी अप स्ट्रीम स्पीड हो गई। तो हमारा D और हमारा U निकल चुका है कितना कितना, <clears throat> हमारा D और हमारा U निकल चुका है कितना कितना। तो हमें पता चल गया है कि समय की अगर बात की जाए तो हमारा समय कितना है यहाँ से, तो हम कहेंगे यहाँ से सर 2 यूनिट है और यहाँ से सर कितना यूनिट है, 8 यूनिट है। यानी समय का अनुपात कितना हो गया, तो हम कहेंगे 1:4 हो गया सर। समय का अनुपात अगर 1:4 होगा दोस्तों तो चाल का अनुपात कितना होगा, तो चाल कहेंगे सर जी 4:1 होगा। यानी चाल का अनुपात कितना हो गया, 4:1 हो गया। <clears throat> यानी डाउन स्ट्रीम और अप स्ट्रीम निकल चुका है, चाल का अनुपात कितना हो गया, तो हम कहेंगे सर जी ये 4:1 हो गया। अब हमसे क्या पूछा गया है दोस्तों, अब हमसे पूछा गया है, थोड़ा सा नीचे कर लें जिससे आप समझ पाए। हमसे पूछा गया है <clears throat> कि बताइए शांत जल और नाव की, एक मिनट, हमसे क्या पूछा गया है कि शांत जल और नाव की धारा की गति क्या होगी। तो हमारे पास तो सब कुछ आ चुका है, तो हम यहाँ से लिख सकते हैं b plus are बटे b minus are की जो वैल्यू है वो हमारे सवाल में कितने के बराबर है, 4/1 के बराबर है। तो चलो आओ सॉल्व कर लेते हैं, कितने के बराबर है, 4/1 के बराबर है। तो आओ सॉल्व कर लेते हैं, यहाँ से क्या मिलेगा, 4b minus 4r is equal to b plus r। तो b को इधर ले लो, तो यहाँ से क्या मिलेगा, 3b is equal to 5r। तो यहाँ से अगर हमने किया तो b बटा r बराबर हमें क्या मिला, 5/3। यानी नाव की चाल और धारा की चाल का अनुपात जो होगा वो किस अनुपात में होगा, तो हम कहेंगे सर जी 5:3 होगा। किस अनुपात में होगा दोस्तों, तो हम कहेंगे 5:3, यानी ऑप्शन नंबर ए। यानी किस में होगा, तो हम कहेंगे क्या, ऑप्शन नंबर ए, यानी 5:3 होगा। कहीं कोई दिक्कत नहीं, एकदम सीधा सीधा सवाल था कि P से Q जाने में और Q से P वापस आने में 10 घंटे का समय लगता है और P से R जाने में 4 घंटे का समय लगता है। तो Q मध्य बिंदु है, तो हम कह सकते हैं यहाँ से यहाँ 2 घंटे लगे होंगे और यहाँ से यहाँ 2 घंटे लगे होंगे। तो यहाँ से यहाँ अगर 2 घंटे लगेंगे तो यहाँ से यहाँ कितना लगेगा, 8 घंटे। तो हमने यहाँ पे क्या निकाल लिया, अनुप्रवाह और उत्प्रवाह, यानी डाउन स्ट्रीम और अप स्ट्रीम का समय निकाल लिया जो कि 1:4 था। तो चाल, गति, स्पीड जो होगी वो 4:1 होगी। तो हमको पता है कि डाउन स्ट्रीम स्पीड यानी अनुप्रवाह चाल क्या होती है, नाव की चाल प्लस नदी की चाल, और उत्प्रवाह चाल क्या होती है, नाव की चाल माइनस धारा की चाल या नदी की चाल, तो दोनों का जो अनुपात है वो 4:1 है। तो यहाँ से हमने जब सॉल्व किया तो हमें कितना मिला, 5:3। तो आप अब सीख पा रहे हैं कि किस तरीके से ग्राफ के क्वेश्चंस को भी किया जा सकता है और कितने सरल तरीके से किया जा सकता है। समझ रहे हो ना, कहीं तो कोई दिक्कत नहीं, मजा आ रहा है ना, बिल्कुल मजे मजे में पढ़ना है। तो बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चंस की ओर और देखते हैं अगला क्वेश्चंस क्या है। आइए, हाँ पढ़ लिया जाए क्या कहा गया है। कहा गया है कि हाँ, ABC नदी के किनारे तीन शहर है जो समान रूप से बहती है, ठीक है। ए, बी और सी से समान दूरी पर है, ठीक है। ए, बी और सी से कहां पर है, समान दूरी पर है। ए से बी तक जाने तथा वापस आने में 15 घंटे लगता है तथा शहर ए से सी तक 22 घंटे में जाया जा सकता है। शहर सी से ए तक जाने में कितना समय लगेगा, क्या कहा गया है, पढ़ लिया जाए, ठीक है। बी है मध्य बिंदु पर, भाई मेरे यहाँ पर गलत लिखा गया है, ठीक है। ए, बी और सी से समान दूरी पर है, नहीं यहाँ पर ऊपर में क्या है, ठीक है, बी मध्य बिंदु में है तो यहाँ बी होना चाहिए, यहाँ पर बी होना चाहिए और यहाँ पर ए होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए बना लेते हैं, अब बना लेते हैं फिगर। यहाँ पर यह है ए, यह है बी और यह है सी। आहा, बना लिया, ए बी और सी तीन हो गए। अब क्या कहा गया है प्रभु, पढ़ लिया जाए। अब कहा गया है कि राम ए से बी तक जाने तथा वापस आने में, तो चलो भैया यहां से बना ले। राम ए से बी तक जाने तथा वापस आने में कुल मिलाकर कितने घंटे का समय लेता है, तो कुल मिलाकर 15 घंटे का समय लेता है। क्या बात है, क्या बात है, ठीक है। और क्या कहा गया है, ए से सी तक, यानी यहां से यहां तक, ए से सी तक जाने में कुल 22 घंटे 40 मिनट का समय लगता है। चलो भैया यहां तक तो क्लियर है, यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं कि भैया ए से बी गया और बी से ए गया तो टोटल 15 घंटे लगे, और ए से सी तक गया तो कितने लगे, 22 घंटे 40 मिनट। तो यार अब तो सवाल बनना ही चाहिए कि सर जी अगर वो मध्य बिंदु तक जाता तो इसका मतलब ये है कि यहां से यहां उसे जाने में इसका आधा यानी 11 घंटे 20 मिनट लगते, और फिर अगर वो इधर से इधर भी जाता तो 11 घंटे 20 मिनट लेता सर जी। तो इसका मतलब क्या प्रभु जी, तो इसका मतलब ये सर यहां से यहां जाने और वापस आने में 15 घंटे का समय लगता है, जिसमें से 11 घंटे 20 मिनट उसको ए से बी जाने में लगता है। तो इसका मतलब क्या कि 3 घंटे और 40 मिनट, 3 घंटे 40 मिनट वो बी से ए की ओर आने में समय लेता होगा। तो कुल जोड़कर देख लो 11 घंटा 20 मिनट और 40 मिनट, 12 13 15 घंटे लगे। तो क्या पूछा गया है कि शहर सी से, क्या बात है, शहर सी से, क्या बात है, शहर सी से बी, बी से ए जाना है, तो शहर सी से ए की ओर जाने में कितना समय लगेगा? अरे मेरे भाई, अरे मेरे दोस्त, अरे मेरे प्रिय, यहाँ से यहाँ जाने में अगर 3 घंटे 40 मिनट लगा है तो यहाँ से यहाँ भी आने में कितना समय लगेगा रे? तो हम कहेंगे 3 घंटे 40 मिनट का ही समय लेगा गुरुजी। तो कुल मिलाकर कितने हो गए गुरुजी? 3 घंटे 3 घंटे 6 घंटे और 80 मिनट का मतलब कितना हो गया गुरुजी? तो हम कहेंगे 7 घंटा 20 मिनट, यानी 7 घंटा 20 मिनट वो लेगा। कहां से? शहर सी से नाव चलाते हुए कहां पहुंचने में? ए पर पहुंचने पे, जहां पर वो अपने परिवार से जाकर मिलेगा। कहीं कोई दिक्कत नहीं, चीजें क्लियर हो रही हैं, बड़ा मजे से समझ में आ रहा है। तो ऐसे ग्राफ के क्वेश्चंस एग्जामों में आते हैं, आए हुए हैं, तो इसको अब सीखना है, छोड़ना नहीं है। तो कहीं कोई दिक्कत नहीं दोस्तों। तो क्या हम अगले क्वेश्चंस की ओर बढ़ सकते हैं? तो अगला क्वेश्चंस ये रहा। चलिए क्या कहा गया, पढ़ा जाए। शांत जल में एक मोटर बोट की गति का और धारा की गति का अनुपात। क्या बात है भैया, बोट और नदी की अनुपात, चाल का अनुपात दे दिया गया है, ठीक है, ये चाल है, ठीक है। अगर ये चाल है तो हम यहाँ से डाउन स्ट्रीम निकाल सकते हैं, हम यहाँ से अप स्ट्रीम निकाल सकते हैं। कैसे? तो हम कहेंगे 55 प्लस 7, ठीक, और हम कहेंगे क्या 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 कहेंगे, 55 माइनस 7, तो यहाँ से क्या था क्या हो गया 62, यहाँ से क्या था क्या हो गया 62, और यहाँ से क्या था क्या मिला 62, और यहाँ से क्या था क्या मिला, क्या मिलेगा 48, ठीक है। चलो तो ये तो भैया हमारी चाल ही चल रही है, यानी डाउन स्ट्रीम और अप स्ट्रीम की चाल कैसे, नाव की चाल प्लस धारा की चाल, नाव की चाल माइनस धारा की चाल, तो ये कट गया, हो गया 31 और ये हो गया हमारा 24, यानी ये चाल है रे चाल। और हमारे सवाल में क्या दिया है, समय। तो समय क्या होगा, अगर हम डाउन स्ट्रीम अप स्ट्रीम में जाएंगे, यानी अनुप्रभा उत्प्रभा चाल में जाएंगे, तो समय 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 की बात है, पहले हमें नहीं आता था, अब हम सीख चुके हैं। यानी 31:4 है, तो ये कितना होगा 24:31। और हमारी इस 24 यूनिट की वैल्यू सवाल में कह दी गई है 4 घंटे 24 मिनट। 4 घंटे 24 मिनट का मतलब कितना, 4 घंटे का मतलब 240 प्लस 24, 240 प्लस 24 यानी 264 मिनट। 264 मिनट यानी एक की वैल्यू कितनी, तो हम कहेंगे 11 मिनट, और एक की वैल्यू अगर 11 मिनट तो 31 का मतलब कितना है, 31 मिनट। तो हमारे सवाल का उत्तर क्या होगा, 341 मिनट। 341 मिनट का मतलब क्या, 60 से भाग होगा तो हमें क्या मिलेगा, 5 घंटे 41 मिनट। तो हमें क्या मिलेगा, 5 घंटे 41 मिनट। कहीं पर है, कहीं पर है, कहीं पर है, नहीं है, तो आंसर मार दीजिए नन ऑफ this. ठीक है, तो आंसर मार दीजिए क्या, नन ऑफ this, इनमें से कोई नहीं, कहीं कोई दिक्कत नहीं, चीजें क्लियर हो गई। सबसे पहले हमने नाव की चाल और नदी के चाल से अनुप्रवाह चाल और उपप्रवाह चाल निकाल लिया, जहां पे डाउन स्ट्रीम और अप स्ट्रीम की स्पीड का अनुपात कितना आया, 13:24। तो समय कितना आएगा यानी टाइम। भैया किसी को ना समझ में आया तो यहाँ देख लो टाइम कितना होगा, तो हम कहेंगे 24:31। 24 की वैल्यू 264, तो 31 की वैल्यू कितनी, 341, यानी 60 से भाग दीजिए 300, यानी 5 घंटे 41 मिनट। कहीं कोई दिक्कत नहीं, तो हम बढ़ सकते हैं अपने अगले क्वेश्चंस की ओर। आली रे आली, दीपक सर की वाली आली, और हम क्या boat and stream यानी नाव धारा सीख कर हो गए लाली रे लाली। ठीक, तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चंस की ओर और देखते हैं क्या है। तो आइए देखें अगले क्वेश्चंस में क्या कहा गया है कि एक नाव धारा के प्रतिकूल एक निश्चित दूरी तय करने में धारा के अनुकूल की तुलना में 60% अधिक समय लेती है। तो भैया कोई दिक्कत नहीं, यानी हमारा प्रतिकूल और अनुकूल कह दिया गया, यानी डाउन स्ट्रीम यानी अनुप्रवाह और उपप्रवाह कितना कहा गया है, समय के बारे में बात की गई, यानी समय यानी टाइम के बारे में। तो भैया लिख लिया जाए, यानी टाइम के बारे में बात की गई है। क्या कहा गया है कि तुलना में 60% अधिक समय लेता है, तो ये अगर 100 यूनिट लेगा तो ये 160 लेगा, 60% अधिक। और यहां से अगर हम करेंगे तो ये होगा 5:8। ठीक है, चलो बहुत अच्छा। तो अब अगर चाल यानी गति यानी स्पीड की बात की जाए तो हम कहेंगे कितना, 8:5। ठीक है, चलिए भैया, तो अब हमारे सवाल में धारा की गति है, जब तक हम नाव की चाल ना निकालें तब तक तो हमको पता नहीं चलेगा कि अनुकूल दिशा में जाने में कितना समय लगेगा। तो अब हमको पता है कि अनुप्रवाह चाल का मतलब नाव की चाल प्लस धारा की चाल, और उपप्रवाह चाल यानी अप स्ट्रीम बराबर कितना, B minus R बराबर कितना होगा, 8/5। तो 8b minus 8r equal to 5b plus 5r। तो चलो भैया नदिया के इस पार करो तो ये होगा 3b, और इसको नदिया के उस पार करो तो ये होगा 13r। तो हमें यहाँ से क्या मिल गया मेरे यार, तो मिल गया बोट की स्पीड बटा धारा की चाल बराबर 13/3। क्या बात है सर जी। अब जब अनुपात आ चुके हैं और हमें धारा की चाल पता है कि 3 की वैल्यू कितनी है, 9 किलोमीटर प्रति घंटे, तो एक की कितनी होगी, तो हम कहेंगे 3 किलोमीटर प्रति घंटे, तो 13 की कितनी होगी, तो हम कहेंगे 49 किलोमीटर प्रति घंटे होगी दोस्तों, हाँ या ना। तो अब हमारे पास नाव की चाल भी आ चुकी है और हमारे पास धारा की चाल भी आ चुकी है। तो हमसे पूछा गया है अनुकूल दिशा में जाने में, तो डाउन स्ट्रीम कितना होगा, तो हम कहेंगे 39 प्लस 9 किलोमीटर प्रति घंटे, यानी ये कितने के स्पीड से जाएगा, तो हम कहेंगे 48 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से जाएगा। तो हमसे क्या पूछा गया, 480 किलोमीटर जाने में लगा समय। अब तो चाइना का आदमी भी आंसर दे सकता है कि क्या होगा, हाँ या ना, ठीक। यानी घंटे, वो भी किसमें, हिंदी में, कितना सर जी 10 घंटे होगा। कितना होगा, 10 घंटे होगा, यानी आंसर कितना, ऑप्शन नंबर ए। कहीं कोई दिक्कत नहीं, चीजें बड़े आसानी से बहुत ही प्रेम भाव से क्लियर हो रही है। तो क्या हम बढ़ सकते हैं अपने अगले क्वेश्चंस की ओर? तो आइए देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या है हमारे स्क्रीन पर। एक तैराक बिंदु ए से धारा के विपरीत 5 मिनट तक तैरता है और फिर अगले 5 मिनट के लिए धारा के दिशा में वापस तैरता है और बिंदु बी पर पहुंच जाता है। क्या बात है। यदि ए और बी के बीच की दूरी 100 मीटर है तो धारा की गति, अरे बाबा रे, किलोमीटर प्रति घंटे में ज्ञात करिए। चलिए भैया, जैसा जैसा कहेगा, जैसा जैसा प्रभु की माया वैसा वैसा उसका भक्त चलेगा, जैसा जैसा सवाल कहेगा दीपक सर वैसे वैसे मेथड से बताएंगे। तो हमसे कहा क्या गया है कि ये है ए, ठीक, ए से चलना शुरू करता है धारा के विपरीत, यानी धारा के विपरीत, यानी B minus are कर देते हैं। लो भैया, ठीक है, B minus are, ठीक है, 5 मिनट तक। चलो भैया चला लियो और पहुंच गया, मान लेते हैं C पर, ठीक है। अब यहां पर पहुंचने के बाद वो फिर चलना शुरू करता है। अब धारा के गति के साथ तो B plus are होगा और 5 मिनट में और पहुंच जाता है। अच्छा B ना लेने तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि सर जी आप B ले रहे हैं तो सवाल कैसे बनेगा, ठीक है। तो एक काम करते हैं, अरे रहने दो ना, क्या फर्क पड़ता है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ से या B ना लेते हैं, चलो यहाँ से ले लेते हैं x, x minus are, भैया x, x को आखिर सर जी बुला ही लिए, चलो भैया रहने दो क्योंकि यहाँ पे b already पहले से आ चुकी है, और पहुंच जाता है b पर। यानी यहाँ से यहाँ अगर सीधे लाइन टान दिया जाए तो ये बिंदु है, यानी यहाँ से यहाँ की दूरी कितनी है, 100 मीटर। क्या बात है। तो अब आप हमको ये खुद बताइए दोस्तों कि जब जब वो 5 मिनट में, क्योंकि सबसे पहले हम आंसर ये मीटर में है तो सेकंड में निकालते हैं, 5 मिनट गुने 60 कर देंगे तो ये हो गया हमारा क्या, गुने 60 कर देंगे तो ये हमारा क्या हो गया, तो हम कहेंगे कि सर जी ये हमारा हो गया किसमें, सेकंड में। तो 300 सेकंड में, हालांकि कॉमन चला जाएगा दिक्कत नहीं है, 300 सेकंड में वो कितना जाता है, धारा के साथ जाता है तो B plus are जाएगा। क्या बात है गुरुजी। और 300 सेकंड में 5 गुने 60 B minus are जाता है। 300 सेकंड में जब जाता है तो दोनों के बीच की दूरी कितनी मीटर है, 100 मीटर है। लिख सकते हैं दोस्तों, हाँ या ना। अब तो कुछ सवाल में रहा ही नहीं, 300 कॉमन ले लो तो क्या मिलेगा, B plus R minus B plus R is equal to 100। तो B से B cancel, तो 2b equal to, इसको भी उड़ा दो यार, तो 2b equal to 1/3, तो r equal to कितना मिलेगा, 1/6 मीटर प्रति सेकंड में समय। ठीक है, तो हमसे क्या पूछा गया है, ठीक, 2r equal to यहाँ से जाएगा तो 1/3 होगा और यहाँ से हम करते हैं तो 2 इधर भेजेंगे तो 1/6 होगा। तो मीटर प्रति सेकंड 1/6 गुने 18/5 किलोमीटर प्रति घंटे अगर हम करते हैं तो 6 से उड़ा दे यार 3 बार में, यानी कितना हो गया 0.6 किलोमीटर प्रति घंटे। यानी धारा की जो चाल होगी वो कितनी होगी, 0.6 किलोमीटर प्रति घंटे। चलो भैया यहाँ x तो काम आ गया, लेकिन कोशिश करना है x को नहीं लेंगे। बड़े आसान से और बड़े प्रेम भाव से हम सवालों को बनाए जा रहे हैं। जिस तरीके से नदी की धारा बहुत शांति से बहती रहती है, उसी तरीके से हम भी इस क्वेश्चनों को बड़े शांति ढंग से बना रहे हैं और बहुत ही लाजवाब ढंग से चीज़ों को सीख रहे हैं। तो क्या हम अपने अगले क्वेश्चंस की ओर बढ़ सकते हैं हमारे दोस्त, हमारे बंधुओं, हमारे प्रिय? तो बिल्कुल बढ़ सकते हैं और देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। चलिए इस क्वेश्चन को मैं आपको दो तरीके से सिखाऊंगा, कैसे क्या है नहीं है थोड़ा सा देख लीजिए और इस तरीके से जान लीजिए किस तरीके से सवालों को हम बना सकते हैं और किस तरीके से सवालों को कर सकते हैं। क्या कहा गया है कि क्या कि एक आदमी शांत जल में 6 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से जाता है और उसे पता चलता है कि उसने नदी में धारा के विपरीत एक दूरी को तय की है जिससे 3 गुना समय लगता है। मैं आपको सबसे पहले इसको कॉन्सेप्ट से समझाता हूँ, बड़ा मजा आता है ऐसा क्वेश्चंस करने में, मेथड वन। चलो भैया वो यहाँ से यहाँ गया, आ जाओ सवाल बना लिया जाए। ये ए है, नहीं ए नहीं लेंगे, ये एक्स है और ये मान लेते हैं वाई है। ठीक है चलो, तो कहा गया है कि एक आदमी 6 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से जाता है, तो हम मान लेते हैं कि ये डाउन स्ट्रीम है, तो ये 6 प्लस are होगा प्रभु, ठीक है, ये 6 प्लस are होगा और मान लेते हैं यहां तक जाने में इसको t घंटे का समय लगा। क्या दिक्कत है, मानने में क्या जाता है, मानो तो सारा जहां अपना, नहीं तो अपना कोई भी नहीं है ना, ठीक। और फिर कहा गया है तो अब भैया आते वक्त वो कैसे आएगा, तो आते वक्त वो 6 माइनस are की दूरी से आएगा, ठीक है। और उसको कितना समय लग रहा है, तो हम कहेंगे 3t समय लग रहा है, क्योंकि लिख ही दिया गया है कि आते वक्त उसे 3 गुना समय लगता है। तो अब खुद कहो, मैंने आपको समय दूरी में ऐसे क्वेश्चंस पढ़ाए हैं कि चाल इतना समय इतना यानी दूरी, और यहाँ से भी चाल इतना समय इतना यानी दूरी, यानी दोनों आपस में दूरी बराबर है। तो क्या हम लिख सकते हैं, क्या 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 लिख सकते हैं, तो हम लिखेंगे सर जी 6 प्लस are गुने टी बराबर 6 माइनस are गुने 3t, दोनों आपस में बराबर होंगे। सर जी मैं भी कहूंगा बिल्कुल बराबर होंगे। क्यों बराबर होंगे, क्योंकि दूरी समान है। तो भैया t से t cancel, तो चलो सॉल्व करते हैं। 6 plus r equal to 18 minus 3r। भैया इसको इधर भेज दो, कितना हो गया 4r equal to ये हो जाएगा 18 माइनस 6 12, तो r की वैल्यू कितनी आ गई 3 किलोमीटर प्रति घंटे है कहीं पर आंसर में, तो है ऑप्शन नंबर ए। यानी सवाल का आंसर कितना हो गया 3 किलोमीटर प्रति घंटे। कहीं कोई दिक्कत नहीं, बड़े प्रेम ढंग से हम सवाल को बना सक रहे हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं, चीजें क्लियर हैं। अब इसी सवाल को बनाने का दूसरा तरीका देखो, इसी सवाल को बनाने का दूसरा तरीका देखो। सूत्र इस तरीके से आप लिख सकते हैं, स्पीड ऑफ बोट, इतना भी क्यों लिखने जाए तो स्पीड ऑफ बोट नहीं लेंगे, तुम लोग जान ही चुके हो। ये बोट की चाल बटे नदी की चाल बराबर n plus 1 बटे n minus 1, बस सवाल खत्म। नाव की चाल, b का मतलब आप जानते ही हैं, नाव की चाल शांत जल में, धारा की चाल, n का मतलब गुना समय। अब देखो सवाल की धज्जियां चुटकियों में कैसे उड़ती हैं। तो हमारा चाल कितना था, 6 किलोमीटर प्रति घंटे था, r की वैल्यू हमें नहीं पता, बराबर कितना 3 गुना समय ले रहा था, 3 प्लस 1 बटे 3 माइनस 1, तो यहां से काट दिया 2 बार में, 2 से उड़ा दिया 3 बार में, यानी r की वैल्यू कितनी हो गई 3 किलोमीटर प्रति घंटे। तो आप बेहतरीन ढंग से सवालों की धज्जियां उड़ा रहे हैं और हर क्वेश्चन को पवेलियन पार छक्का मार रहे हैं। तो कहीं कोई दिक्कत नहीं, बड़े आराम से चीजें क्लियर हो रही हैं, समझ में आ रहा है। और अब आप कह सकते हो कि आप चीजों को सीखते हुए जा रहे हो, ठीक है ना। तो बढ़ सकते हैं हम अपने अगले क्वेश्चंस की ओर। तो बिना समय गवाए हम बढ़ेंगे अपने अगले क्वेश्चंस की ओर। समझ रहे हो ना, समझ में आ रहा है ना, टाइटैनिक पिक्चर दोबारा नहीं बननी चाहिए। तो बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चंस की ओर।
हाँ चलिए, क्या कहा गया पढ़ लिया जाए। दो स्थान ए और बी की दूरी 100 किलोमीटर है, दो नाव एक ही समय पर दोनों स्थान से एक दूसरे की ओर चलना शुरू करते हैं। स्थान बी से नाव के धारा के अनुकूल और दूसरी नाव धारा के विपरीत। एक चीज सबसे पहली बात हम यहाँ से सीख लें, देखो ये मान लेते हैं दूरी है डी, ठीक है, एक नाव, ठीक है, जो भी है ये मान लेते हैं दूरी है, या फिर मान लेते हैं, एक काम करते रुक जाओ, पहले तुम लोगों को ऐसे समझाते हैं, दूरी जो भी है वो देखा जाएगा। ये मान लेते हैं ए है, फिर ए एक्स और ये है वाई, ठीक है। तो एक नाव धारा के अनुकूल जाएगी तो कितने की स्पीड से जाएगी, बी प्लस are के स्पीड से, और एक नाव धारा के प्रतिकूल जाएगी तो वह कितने के स्पीड से जाएगी, बी माइनस are के स्पीड से। और आप जानते हो, आप पहचानते हो इन सवालों को कि क्या सर जी, कि जब दो व्यक्ति, जब दो चीजें एक ही समय पे एक दूसरे की ओर बढ़ेंगी तो वहां पे चाल कौन सी होती है, DDLG, टिंग डिंग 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 डिंग। याद करो कि सिमरन को वो पकड़ने जा रहा है, मैंने पढ़ाया था इस तरह के, यानी रिलेटिव चाल यानी सापेक्षिक चाल क्या होती है। तो आप कहेंगे सर जी सापेक्षिक चाल होगी ए वाले नाव की चाल, ए और बी ही लिखा है भैया, हम लोग भी वही लिख लेते हैं, छोड़ो, ए है और यहाँ बी है, ठीक है, चलो ठीक है। और यहाँ से है सापेक्षिक चाल बी माइनस are, तो यहाँ से हमने क्या देखा, आर से आर कैंसिल, ये बोट 1 दे देते हैं बोट की स्पीड और ये दे देते हैं बोट 2 की स्पीड। चलो B1 plus B2, तो हमारी सापेक्षिक चाल क्या आ रही है, B1 plus B2 आ रही है। तो सवाल तो ऐसे ही खत्म हो गया। अरे प्रभु, कि अगर d kilometre दूरी है तो हमारी सापेक्षिक चाल कितनी है, B1 plus B2। तो मैं समय, तो समय बराबर क्या होगा, दूरी बटा पहली नाव की चाल प्लस दूसरी नाव की चाल, क्योंकि नदी का तो यहाँ कोई काम ही नहीं है, क्योंकि वो दोनों तरफ से आ रही है तो वो कट जाएगी। तो अब इतने बड़े सवालों की धज्जियां कैसे उड़ रही है अब आप सीख चुके हैं। तो हमारे सवाल का आंसर बिना पेन लगाए भी हम दे सकते हैं। 100 जाना है सर जी, ये 12, सर जी ये 13, यानी यहां से काट दिया तो हमारे प्रश्न का उत्तर कितना, 4 घंटे बाद वो लोग एक दूसरे से क्या करेंगे, मिलेंगे और तालाब में खिला हुआ कमल पकड़कर ये गाना गाएंगे, आज मिलना जरूरी है, है ना। ठीक, तो कहीं कोई दिक्कत नहीं, चीजें क्लियर हैं, बहुत अच्छे से समझ में आ रहा है और हमने बहुत अच्छे से कॉन्सेप्ट को भी सीखते हुए बढ़ा है। तो इसे ए मान लीजिए और इसे बी मान लीजिए, क्या फर्क पड़ता है, नाव की चाल हमने B1 B2 मान ली है। तो बस आज हम अपने इस वीडियो में यहीं तक रखेंगे, हम धीरे धीरे एक एक चीजों को लेकर आ रहे हैं। अगले वीडियो में हम एक बेहतरीन कॉन्सेप्ट के साथ बढ़ेंगे, तो तैयार हैं आप? तो बस आज इतना ही। शेयर करिए, लाइक करिए और दोस्तों को सब्सक्राइब करने के लिए ज़रूर कहिए। Thank you for watching.